छह रिटेंशनों के बावजूद चैंपियन KKR को है इन चार धुरंधरों की खास जरूरत। Auction Table पर चैंपियन KKR खेलेगी इन चार धुरंधरों पर बड़ा दाव। हां, हम बात करें चैंपियन KKR की। चैंपियन KKR ने इस बार कुल छह रिटेंशन किए। छह रिटेंशन बहुत महत्वपूर्ण रिटेंशन है, लेकिन इन छह रिटेंशनों के बावजूद चैंपियन KKR को एक मजबूत, एक सुदृढ़, एक सशक्त टीम आईपीएल 2025 के लिए बनाने के लिए कुल और चार महत्वपूर्ण खिलाड़ियों की जरूरत है, दरकार है, आवश्यकता है। कुल चार और स्पॉट भरने की वहां पर आवश्यकता आन पड़ी है, जिस कारण से Auction Table पर वो चार महत्वपूर्ण खिलाड़ियों के ऊपर बड़ा दाव खेलने वाले हैं। अगर ये कुछ खिलाड़ी इसमें से ना मिले तो बैकअप के ऊपर दाव खेलेंगे, क्योंकि ये जो चार स्पॉट हैं ऐसे चार खिलाड़ी ही भर सकते हैं। तो अपने इस रिपोर्ट में हम देखेंगे कि किन चार खिलाड़ियों के ऊपर चैंपियन KKR Auction Table पर बड़ा दाव खेलने वाला है, बड़ी बोली लगाने वाला है और हर एक कीमत पर प्रयास करने वाला है कि ऐसे दिग्गज उनकी टीम में आ जाएं, जिस कारण से एक बार फिर से आईपीएल 2025 के लिए वो दावेदारी ठोक सकें चैंपियन बनने की और टाइटल डिफेंड कर पाएं। अगर हम बात करें उनके रिटेंशन लिस्ट की तो छह रिटेंशन कुछ इस प्रकार हैं। रिंकू सिंह, फिर बात करें दूसरे रिटेंशन की तो सुनील नरेन, तीसरे रिटेंशन में जाएं तो आंद्रे रसेल, वरुण चक्रवर्ती, फिर हर्षित राणा और रमनदीप सिंह। ये कुल छह रिटेंशन है। अब उनको जरूरत, आवश्यकता और दरकार किस चीज की है? पहले तो भैया एक कप्तान की जरूरत है, क्योंकि ShreyasIyer को इन्होंने रिलीज किया है। तो आप बात मानिए, विश्वास करिए कि ShreyasIyer और KKR दोनों इस टर्म पर आए कि मैं अपनी बोली देखना चाहता हूं, मैं अपने आप को आंकना चाहता हूं कि Auction Table पर मैं कहां खड़ा हूं, फिर आपकी मर्जी होगी तो Auction Table पर आप मुझे ले लीजिएगा। क्योंकि KKR के सीईओ का मानना है कि वो ShreyasIyer को पहले रिटेंशन के तौर पर टीम में रखना चाहते थे, लेकिन इसी बात पर बात नहीं बनी। तो आप ये मानिए कि ShreyasIyer Auction Table पर जाएंगे तो KKR उनके पीछे जाएगी। KKR हर एक कीमत पर प्रयास करेगी कि जो उनका चैंपियन कप्तान था फिर उनके साथ जुड़ जाए और उनको किसी और कप्तान की जरूरत ना पड़े, तलाशने का कोई मतलब प्रयास ना करना पड़े। अगर हम बात करें दूसरे खिलाड़ी की तो वो है मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज, एक ऐसा बल्लेबाज जो स्पिन को बेहतर खेल सके, एक ऐसा बल्लेबाज जो पेसरों को भी उसी अंदाज से खेल सके, एक ऐसा ऑलराउंडर जो कुछ ओवर्स की गेंदबाजी कर पाए, और वो उनका खोया और बिछड़ा हुआ खिलाड़ी वेंकटेश अय्यर है। हाँ, वेंकटेश अय्यर को किन्हीं कारणवश वो रिटेन ना कर पाए, लेकिन यहां पर Auction Table पर वो उनके पीछे भागने वाले हैं, उनके पीछे बड़ी बोली लगाने वाले हैं, क्योंकि वेंकटेश अय्यर ने जब से KKR में पदार्पण किया है तब से बहुत बेहतरीन Cricket खेला है। अभी तो वो KKR से ही खेलते हुए आए हैं और एक बार फिर KKR और वेंकटेश अय्यर दोनों चाहेंगे कि वो एक टीम से फिर उसी टीम से जुड़ें और KKR हर एक कीमत पर ऐसे बल्लेबाज को अपने पास रखने की आस लगाएगी। अगर हम बात करें तीसरे खिलाड़ी की तो उनको जरूरत है, देखिए हर्षित राणा है पहले से, तो एक और ऐसे तेज गेंदबाज की जरूरत है जो कि लीड कर सके फ्रॉम द फ्रंट. अभी हर्षित राणा के पास उतना अनुभव नहीं है, पिछली बार मिचेल स्टार्क को लिया था ऐसे धाकड़ इंपैक्टफुल गेंदबाज को, लेकिन वो कुछ इंपैक्ट नहीं डाल पाए। मगर इस बार वो दाव खेलेंगे भारतीय तेज गेंदबाज के ऊपर, इस बार दाव खेलेंगे अनुभवी तेज गेंदबाज के ऊपर, और वो मोहम्मद शमी होने वाले हैं। हाँ, मोहम्मद शमी के पीछे भागेगी। मोहम्मद शमी वेस्ट बंगाल से रणजी ट्रॉफी में खेलते हुए आए हैं, तो उनके लिए सबसे बड़ी बात होगी कि अगर वो KKR से जुड़ जाएं, अगर वो KKR से एसोसिएटेड हो जाएं, तो वेस्ट बंगाल का ये जो क्रिकेटर है वो अगर कोलकाता नाइट राइडर्स से खेलेगा तो एक बड़ा फैन फॉलोइंग कोलकाता से जुड़ेगा, एक बड़ा फैन फॉलोइंग मोहम्मद शमी से जुड़ेगा। देखना दिलचस्प रहेगा कि मोहम्मद शमी के पीछे कितनी भागती है KKR, लेकिन भागेंगे जरूर क्योंकि उनको एक बेहतरीन, एक इंपैक्टफुल तेज गेंदबाज की जरूरत है, दरकार है, आवश्यकता है। अगर हम चौथे खिलाड़ी की बात करें तो उनको एक ऐसे विकेट कीपर की जरूरत है जो कि लेफ्ट हैंडेड भी हो और ओपनिंग बल्लेबाजी भी कर पाए, क्योंकि फिल सॉल्ट पिछले साल थे लेकिन उनको कमी खल रही थी, उनको कमी खल रही थी भारतीय विकेटकीपर बल्लेबाज की, और वो आवश्यकता, वो जरूरत IshanKishan पूर्ण कर सकते हैं। तो IshanKishan के पीछे भी कोलकाता नाइट राइडर्स भागेगी, IshanKishan को अपने पक्ष में, अपने झोली में डालने का प्रयास करेंगे और IshanKishan के ऊपर बड़ी बोली लगाएंगे, बड़ा दाव खेलते हुए कोलकाता नाइट राइडर्स दिखेगी। तो इन चार क्रिकेटरों को, इन चार खिलाड़ियों को वो अपनी झोली में डालेंगे और एक बेहतरीन, एक मजबूत, एक सशक्त, एक सुदृढ़ टीम बनाने का प्रयास करेंगे। इनमें से बैकअप भी वो तैयार किए रहेंगे कि जैसे मोहम्मद शमी तेज गेंदबाज के रूप में ना मिल पाए तो टी नटराजन जैसा कोई गेंदबाज उनको मिल जाए तेज गेंदबाज के रूप में, वेंकटेश अय्यर ना मिले तो एक बेहतरीन मिडिल ऑर्डर जो कि कुछ ओवर की तेज गेंदबाजी कर पाए बल्लेबाज, वैसा कुछ मिल जाए। ShreyasIyer ना मिले तो कोई ऐसा खिलाड़ी जो कि कप्तानी कर सके वो मिल जाए, और IshanKishan ना मिले तो कोई विकेट कीपर बल्लेबाज मिल जाए। लेकिन इन महत्वपूर्ण चार खिलाड़ियों की इनकी जरूरत है, ऐसे रोल निभाने वाले खिलाड़ियों की जरूरत है। देखना दिलचस्प रहेगा कि क्या।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।